हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग algebra पढ़ने वाले हैं। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो हम लोग आज यहाँ पर डील करेंगे। देखिए, algebra जो एक टॉपिक है, इससे प्री में अगर मैं बोलूँ कि सीजीएल के प्री में तो तीन से चार क्वेश्चंस मिनिमम पूछे ही जाते हैं। और अगर मैं मेंस की बात करूँ तो मेंस में मिनिमम टेन क्वेश्चंस या फिर उससे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस लिहाज से देखा जाए एक एक कंसिस्टेंट chapter है, इससे मिनिमम इतने क्वेश्चंस रहते ही हैं, इसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं आता है और बहुत इंपॉर्टेंट chapter है। तो चलिए इससे रिलेटेड हर एक क्वेश्चन को जो भी इससे रिलेटेड पूछा जा सकता है या फिर पूछा गया है उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स को हम लोग आज यहाँ पर डील करेंगे, ठीक है। तो सबसे बेसिक पॉइंट्स जो आते हैं कि कुछ फॉर्मूलेज होते हैं, तो पहले तो ये समझ लीजिए कि इसमें एक वर्ड यूज़ होता है, जो भी टर्मिनोलॉजी है वो भी आप समझते चलिए साथ में। देखिए, सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक पूछा जाता है इक्वेशन और एक होती है आइडेंटिटी, ठीक है। तो इसमें क्या अंतर होता है वो भी आप समझते चलिए। तो देखिए, इक्वेशन क्या होती है, जैसे कि मैंने बोला कि x की वैल्यू कितनी है, फाइव है, ठीक है। तो यहाँ पर x की वैल्यू, ये x इक्वल टू फाइव मैंने लिखा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि x की वैल्यू हमेशा पाँच है, यहाँ पर x वेरी नहीं कर सकता, ठीक है। लेकिन मैं अगर एक आइडेंटिटी लिखूं तो आइडेंटिटी मैं क्या लिखूंगा कि a प्लस बी का whole square is equal to a square plus b square plus two a b, ठीक है। तो आइडेंटिटी और इक्वेशन में अंतर क्या होता है कि इक्वेशन जो होती है वो एक वैल्यू या कुछ वैल्यूज के लिए ही सेटिस्फाई करेगी, ठीक है। एक वैल्यू ही उसकी या तो सेटिस्फाई करेगी या हो सकता है कुछ एक से ज्यादा वैल्यूज के लिए वो सेटिस्फाई कर जाए। लेकिन जो आइडेंटिटी होती है वो क्या होती है, वो हर एक वैल्यू के लिए सेटिस्फाई करती है। मैं ए और बी की चाहे कोई भी वैल्यू ले लूँ, मतलब कि मैं नेचुरल नंबर्स या फिर माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक कोई भी वैल्यू ए और बी की ले लूँ, ये इक्वेशन हमेशा ट्रू रहेगी, ठीक है। तो बेसिक कुछ एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि पहली तो यही हो गई, दूसरी और मैं कुछ और लिख देता हूँ यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे कि ये तो बेसिक है, आपने एट्थ क्लास से पढ़ते चले आ रहे हैं, उससे पहले से भी कई जो पढ़ते हैं। तो ये क्या होता है, a square plus b square minus अगर है तो माइनस टू ए बी हो जाता है, ठीक है। अब इसी चीज को देखिए, इस पे क्या होता है कि ए बी की वैल्यू निकालनी है या फिर ए स्क्वायर और बी स्क्वायर की, तो क्या करते हैं, इन दोनों को ऐड कर देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का whole square plus a minus b का होल स्क्वायर। जब इनको ऐड किया तो देखिए two a b two a b cut जाएगा, तो ये क्या हो जाता है, two times a square plus b square. और अगर मैं इन दोनों को घटा दूं तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यू देखिए क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी फोर ए बी। तो क्वेश्चन में इनको भी डायरेक्ट भी यूज करते हैं, तो आपको बस थोड़ा सा पता होना चाहिए कि अगर इस तरह की वैल्यू पूछी जाए या फिर इन दोनों का ऐड और सब्ट्रैक्ट करना हो तो कैसे करेंगे, ठीक है। और इस पे क्या क्वेश्चन होते हैं, ये छोटी छोटी और वैल्यूज जो जो होती हैं मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ। जैसे a square minus b square की वैल्यू क्या होती है, a minus b multiplied with a plus b. और इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस होती हैं, जैसे कि तीन नंबर्स का स्क्वायर, कई लोगों को इसकी वैल्यू नहीं पता होती है कि a plus B plus C है और इसका स्क्वायर होगा तो क्या होगी, तो इसकी वैल्यू होती है a square plus B square plus C square और plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है। तो ये एक होती है। अब इसमें देखिए होता क्या है कि मैं a plus square plus B square या फिर यहाँ पर a square plus B square plus C square, इनकी वैल्यूज भी डायरेक्ट पूछी जा सकती है। तो इस इक्वेशन से a square plus B square की वैल्यू मैंने लिखना चाहूँ तो यहाँ पे कैसे लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ a square plus B square की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में टू ए बी, ठीक है। सिमिलरली माइनस के साथ भी मैं लिख सकता हूँ, क्या हो जाएगी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और यहाँ पर क्या हो जाएगी, plus two A B. Same चीज की value a square plus B square की ये भी वैल्यू है और ये भी वैल्यू है, ठीक है। सिमिलरली इस केस में क्या होता है कि a square plus B square plus C square की वैल्यू पूछी जाती है, तो वो मैं कैसे लिख सकता हूँ, वो मैं यहाँ पे सेम इक्वेशन को ही एक इस साइड से उठाकर उस साइड रख दूंगा, इस आइडेंटिटी को, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, a plus B plus C का होल स्क्वायर माइनस में क्या आ जाएगा, minus two A B minus two B C minus two C A, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वाड्रेटिक या सेकंड स्क्वायर्स पे जो भी क्वेश्चंस या जो भी आइडेंटिटीज यूज होती हैं वो मैंने यहाँ पर लिख दी हैं। अब बात करते हैं कि क्यूब में कौन-कौन सी आइडेंटिटीज यूज में आती हैं। तो चलिए पहले तो बेसिक पे आ जाते हैं। तो बेसिक में क्या होती है कि a plus B का होल क्यूब, ये बेसिक आइडेंटिटी यूज होती है। तो इसका वैल्यू क्या होती है, a cube plus B cube plus three A B bracket में a plus B, ठीक है, ये सभी को पता होती है। और सिमिलरली a minus B की अगर मैं लिखूं तो क्या होती है, वो भी आपको पता है कि b की जगह बस माइनस बी रखते जाना है, तो a cube minus B का क्यूब क्या हो जाएगा, माइनस बी क्यूब, यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, माइनस थ्री ए बी और ब्रैकेट में भी a minus B, ठीक है। अब देखिए चीज़ें सिंपल हैं लेकिन कई बार क्वेश्चन में यूज होता है तब समझ में नहीं आता है। अगर आपको देखिए ऐसे लिखा हो कि a cube plus three A square plus three A plus one, तो ये देखने में ऐसे नहीं समझ में आता है, बट अगर मैं आपसे कहूँ कि ए प्लस वन का होल क्यूब लिखिए तो देखिए वैल्यू सेम आ जाएगी, a cube plus B cube plus three A B, तो थ्री ए और ब्रैकेट में ए प्लस वन। तो इस तरह से अगर आपको क्वेश्चन में दिखता है तो वो आप सीधे से अब याद रखिए क्या होता है, ए प्लस वन का whole cube. Similarly a minus one का होल क्यूब भी आप समझ लीजिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे बस वन की जगह माइनस वन आता जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाता है, a cube minus B cube minus three A B bracket में ए और फिर तो यह स्क्वायर हो जाएगा और प्लस का थ्री ए, ठीक है। तो ये भी एक इक्वेशन होती है जो यूज में आती है, तो ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे उसमें a square minus B square था, उसकी value a minus B a plus B थी, सिमिलरली यहाँ पर भी क्या होता है, a cube minus B cube, तो इसकी वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्या होती है, ए माइनस बी ब्रैकेट में a square plus B square plus ए बी, ठीक है। और सिमिलर वे में एक और होती है, क्या होती है, A cube plus B cube होगा, तब यहाँ पर क्या हो जाएगी वैल्यू आपकी, तब आपको पता है क्या होती है, ए प्लस बी हो जाता है यहाँ पे बाहर में, और अंदर में क्या होता है, माइनस का एक ए बी आ जाता है। तो ये क्या हो जाएगी, A square plus B square और यहाँ पर माइनस ए बी, ठीक है। अब ये आपकी बेसिक क्यूब में जितनी भी आइडेंटिटीज यूज होती हैं वो मैंने यहाँ पर आपको बता दी। अब इसमें जो एक बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी यूज होती है उसको चलिए समझ लेते हैं, उस पर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी होती है वो क्या होती है, वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। वो होती है कि x cube plus y cube plus z cube, इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है थ्री एक्स वाई जेड। कई बार इसको इस साइड ही लिख कर मैं लिख सकता, चलिए इसको यहीं पे लिख देता हूँ, यहाँ पे माइनस का साइन लिख दिया और minus three x y z, इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होती है x plus y plus z, ये ब्रैकेट क्लोज और मल्टीप्लिकेशन में एक और ब्रैकेट होता है और वहां पर क्या लिखा होता है, x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, ठीक है। तो देखिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी होती है, मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ ये क्या है। यह है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to x plus y plus z bracket में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, ठीक है। अब देखिए ये कितनी इंपॉर्टेंट होती है, इसकी वैल्यू आपको दो तीन मिनट में समझ में आने लग जाएगी। देखिए पहली चीज तो आप ये जान लीजिए कि इस, इस टर्म को मैं और कैसे लिख सकता हूँ वो भी आप समझ लीजिए। देखिए इसके लिए एक और आइडेंटिटी होती है, इस टर्म के लिए होती है, वो क्या होती है कि अगर आपके पास दिया हुआ है x square plus y square plus z square minus x y minus y z और माइनस में जेड एक्स, ठीक है। तो इसको मैं और कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि हाफ ऑफ ब्रैकेट में मैं क्या लिखूंगा, x माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो ये बात हो गई कि इसको मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ। तो इससे मेरी ओवरऑल जो ये आइडेंटिटी थी ये कैसे चेंज हो जाएगी, इसी सेम चीज की मैं वैल्यू कैसे लिख सकता हूँ कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, आपको ये पता है कि x plus y plus z तो था ही और ब्रैकेट के अंदर जो था वैल्यू क्या हो गई थी, ये हो गई थी। तो हाफ मैं बाहर लिख देता हूँ तो हाफ यहाँ पे आ जाएगा और ये ब्रैकेट में वैल्यू क्या हो जाएगी, x माइनस वाई का whole square plus y minus z का होल स्क्वायर और प्लस z माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको वैल्यू आ गई। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाते हैं, सीधे से ही इस टर्म की वैल्यू पूछी जाती है और आपको क्या दे दिया जाता है कि मान लीजिए x, y और z की वैल्यूज आपको दी हुई हैं और आपको इस चीज की वैल्यू बतानी होती है, ठीक है। देखिए इस पे और भी बहुत सारी क्वेश्चन बनती हैं।
वो क्या बनती हैं कि जैसे आपको दे दिया गया कि x plus y plus z is equal to zero, books में सीधे से आइडेंटिटी दी होती है कि if x plus y plus z is equal to zero, देखिए अगर ये जीरो हो जाएगा तो ये टर्म कुछ भी हो वो भी जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू सीधे से क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z, ठीक है। तो एस इस पे एक इसी से डिफाइंड, इसी से डिराइव्ड कुछ और आइडेंटिटीज इस तरह से बन जाती हैं। अब इस पे बेस्ड कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैं चलिए आपके साथ डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस पे बेस्ड जो सबसे बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है वो देखिए समझ लेते हैं। इस पे जैसे पूछा जाता है कि ए की वैल्यू फाइव है, बी की वैल्यू सिक्स है और सी की वैल्यू सेवन है। तो क्वेश्चन में पूछा जाता है आपको बताना क्या है कि a cube plus b cube plus c cube minus three A B C, इसकी वैल्यू आपको बतानी है। तो जनरली स्टूडेंट इसको कैसे सॉल्व करते हैं वो पहले तो चलिए समझ लेते हैं। एक जनरल स्टूडेंट और आप में क्या अंतर आएगा वो भी आप समझते चलिए। देखिए वो क्या करता है, सीधे से इसको ऐड किया, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और सात, यहाँ पे कितना आ गया अट्ठारह, ठीक है। और ब्रैकेट में क्या हो गया कि x माइनस वाई है, और क्योंकि स्क्वायर है तो साइन से फर्क तो पड़ेगा नहीं, वो तो वैल्यू वन आएगी। तो पाँच में से छः गया एक, एक का स्क्वायर एक, y माइनस जेड ये भी कितना है छः और सात है तो ये भी एक का स्क्वायर एक, और z minus x, z minus x में कितने का अंतर आ गया दो का, सात में से पाँच दो, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, तो ये क्या हो गया चार और एक पाँच और एक छः, तो ये कितना आ जाएगा हाफ है, तो हाफ से अगर मैं इसको काटूंगा तो ये कितना आ जाएगा तीन, तो अठारह छत्तीस अठारह तिया चौवन, ठीक है। अब देखिए अब मैं यहाँ पर आपको एक चीज बता देता हूँ, जब भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसमें अगर वैल्यूज दी होगी तो आप एक चीज हमेशा नोटिस कीजिएगा, उसमें हमेशा या तो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होंगे, जैसे कि यहाँ पे हैं पाँच छः और सात, यहाँ पे वैल्यूज देखिए कुछ भी हो सकती हैं, हो सकता है वैल्यू हो nine nine nine, one thousand और वन थाउजेंड वन, ठीक है। अब आप सोच के देखिए कि अगर यहाँ पे ये वैल्यूज होती हैं या फिर और बड़ी वैल्यूज होती तब आप इस तरह से सॉल्व करते तो आपका ऑब्वियसली टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता, ठीक है। तो देखिए आपको इस तरह से नहीं करना है इस क्वेश्चन को। अब आप यहाँ पर समझ लीजिए कैसे आप इस क्वेश्चन को करेंगे। देखिए या तो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होंगे या फिर उनमें दो का अंतर होगा, यानी कि नंबर्स कैसे हो सकते हैं, पाँच होगा, सात होगा या फिर नौ होगा, ठीक है। तो अभी पहले इस पे समझ लेते हैं कि अगर कॉन्जिक्यूटिव नंबर आपको मिलता है तब आप कैसे इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए जब भी नंबर कॉन्जिक्यूटिव होगा तो उनके बीच में अंतर जो होगा या एक एक का अंतर होगा, ठीक है। तो देखिए पहला नंबर जो अंतर होगा एक का होगा, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी वन, और दूसरे नंबर्स में भी कितने का अंतर होगा एक का, यानी कि इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी वन, और इन पहले और तीसरे नंबर में कितने का अंतर होगा दो का, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी दो का स्क्वायर चार। देखिए ये चीज जो है ये हमेशा फिक्स है अगर नंबर्स कैसे हैं कॉन्जिक्यूटिव, ठीक है। अगर कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं तो ये क्या है हमेशा फिक्स है, ठीक है।
तो चार और एक पाँच और एक छः, ठीक है, और छः और बाहर यहाँ पर ये कितना लिखा हुआ है, दो हाफ लिखा हुआ है, तो छः बटे दो यानी कि कितना आ गया, मैंने ये निकाल लिया कि इस पूरे इक्वेशन की वैल्यू कितनी आ गई, तीन, ठीक है। तो इसकी वैल्यू छह बटे दो यानी कि तीन आ गई। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, x plus y plus z. अब एक इजी सी बात आप मेरी समझिए, मैं आपसे बोलूं कि नौ, दस और ग्यारह को जोड़ो तो ये कितना आ जाएगा, दस, ग्यारह, इक्कीस और नौ, तीस आ गया, ठीक है। यहाँ पर भी आपका तीस आ रहा है, या फिर मैं ये बोलूं कि जो बीच वाला नंबर है इसका थ्री टाइम्स कर दीजिए, तो देखिए ये भी कितना आ जाएगा आपका, तब भी तीस आ जा रहा है। तो देखिए सेम चीज आ रही है कि नहीं, ठीक है। तो जब भी इस तरह से कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स लिखे होंगे तो आप क्या करेंगे, तीन गुणे जो बीच वाला नंबर है जो कि है बी, तो मैं क्या लिखूंगा थ्री इंटू थ्री बी, यानी कि टोटल कितना हो गया नाइन बी। अब इस तरह का क्वेश्चन हो, पाँच छः सात हो, nine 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 one thousand और वन थाउजेंड वन हो, आपका सीधे से इस इक्वेशन का आंसर कितना आ जाएगा, नाइन मल्टीप्लाइड विथ जो भी बीच वाला टर्म होगा, ठीक है। जैसे कि पाँच छः सात है तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, नौ छक्का चौवन, ठीक है, बीच वाला नंबर छः है तो नौ छक्का कितना आ गया मेरा सीधे से आंसर चौवन। तो अब आपको सीधे से याद रखना है कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, सीधे से चौवन आ जाएगी। अब इसमें कई बार इसकी वैल्यू ना पूछ के सिर्फ और सिर्फ किसकी वैल्यू, इसकी ही वैल्यू पूछ लेता है। तो उसमें अगर कॉन्जिक्यूटिव नंबर है और सिर्फ इसकी वैल्यू पूछी है तो इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, इसकी वैल्यू कितनी होती है, सॉरी यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है। अगर इस टर्म के लिए पूछा जाए कि x square plus y square plus z square minus x y minus y z और माइनस जेड एक्स, इस टर्म के लिए पूछा जाए कि अगर कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स है तो इसकी वैल्यू हमेशा कितनी आएगी, तीन, ठीक है। देखिए इसके लिए मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया था कुछ सेकंड्स पहले कि इसकी वैल्यू कितनी होती है, half times x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। तो मैंने अभी प्रूव किया कि इसकी वैल्यू छः आएगी और बाहर हाफ होगा तो हमेशा इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन, ठीक है। तो ये चीज आप नोट कर लीजिए, आप याद रखिए कि अगर पेपर में ये क्वेश्चन दिखता है कि x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x है और जो नंबर्स दिए हैं वो कॉन्जिक्यूटिव है, तो आपका सीधे से आंसर कितना हो जाएगा, तीन। या फिर अगर आपसे पूछा गया है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, तो उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाइन टाइम्स जो भी मिडिल वाला टर्म होगा। देखिए इसमें हो सकता है वो वैल्यू भी ना दे, वो सीधे से क्या पूछे कि अगर तीन नंबर्स कॉन्जिक्यूटिव हैं तो x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x की वैल्यू क्या होगी। तो इस केस में देखिए अगर आपको पता है, आपने इस तरह इतना डिराइव कर रखा है तो आप सीधे से तीन लगा देंगे, अगर किसी ने नहीं पढ़ा होगा तो वो उस पर कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बात थी जब कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हों। अब अगर नंबर्स के बीच में दो का अंतर हो तब क्या करेंगे, तो तब भी आपके लिए सेम चीज है। आपको ये पता है कि देखिए फॉर्मूला क्या है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इसकी वैल्यू पूछी गई है तो इसकी वैल्यू के लिए आपको पता है क्या होती है, half times x plus y plus z, bracket में क्या आ जाता है, एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कितने का अंतर होगा, दो का अंतर होगा, स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा चार। ये मैं तब बता रहा हूँ जब वैल्यूज क्या हो, मान लीजिए पाँच हो, बी कितनी हो सात हो और सी कितनी हो नौ हो। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर दो का अंतर होगा, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, यहाँ पर भी चार हो जाएगा और यहाँ पर देखिए चार का अंतर आ जाएगा और स्क्वायर होके कितना मिलेगा मुझे सोलह। ठीक है, तो सोलह और चार बीस और चार चौबीस और बाहर हाफ है तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी बारह। ठीक है, तो ये आप समझ लीजिए कि अगर दो का अंतर हो और सवाल में पूछा आपसे क्या जाए कि x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x की वैल्यू बताओ, तो ये आपकी सीधे से कितनी आ जाएगी बारह। या फिर अगर आपसे इसकी वैल्यू पूछी जाए इस इक्वेशन की, तो इसकी वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, तो इस टर्म की तो बारह आ गई और ब्रैकेट में क्या है x plus y plus z, तो x plus y plus z को मैंने अभी आपको बताया था कितना लिख दूं मैं थ्री बी सीधे से। ठीक है, देखिए अभी भी दो का अंतर है तब भी आपको चिंता नहीं करनी है। देखिए आप सीधे से जोड़िए यहाँ पे सात तीन दस और बारह, बारह और नौ इक्कीस, या फिर मैं सीधे से क्या कहूँ सात त्रिक इक्कीस। ठीक है, तो अंतर कितने का भी हो आप मिडिल टर्म को थ्री टाइम्स करेंगे। ये एवरेज का कॉन्सेप्ट है कि बीच का जो भी टर्म होता है अगर उसको तीन नंबर कॉन्सिक्यूटिव लिखे हैं ऊपर और नीचे, तो मिडिल टर्म को थ्री टाइम्स करने पर भी मेरा आंसर सीधे से आ जाएगा। तो यहाँ पर बारह रेस्ट टर्म का और बीच वाले टर्म का आंसर कितना थ्री बी, तो ये मेरा कितना आ जाएगा बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस बी। ठीक है, तो ये आप याद रख लीजिए आपका यहाँ पे सीधे से आंसर कितना आ जाएगा छत्तीस बी, अगर कितने का अंतर है दो का अंतर है। ठीक है, इससे ज्यादा डिफरेंस पेपर में नहीं पूछा जाएगा आपसे। देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि ए की वैल्यू फाइव सेवन और नाइन हो, तो जिन्होंने ये चीज नहीं पढ़ी होगी तो वो इस में पूरी वैल्यूज पुट करेंगे और तब सॉल्व करेंगे, या फिर आप सीधे से याद रख लीजिए कि अगर एक का अंतर हो तब कितना आंसर आता है नाइन बी, अगर दो का अंतर हो तो कितना आता है थर्टी सिक्स बी। तो आपको ये पता है, अब आप इसको सॉल्व नहीं करेंगे, सीधे से आप क्या करेंगे थर्टी सिक्स मल्टीप्लाइड विद सेवन, तो इसका आपका सीधे से सत्संग बयालीस चार सात इक्कीस और चार पच्चीस, तो दो सौ बावन आपका सीधे से आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसी इक्वेशन का, इसी एल्जेब्रिक आइडेंटिटी का यूज करके और कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो चलिए समझ लेते हैं। अब देखिए इसमें और जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वो कुछ इस तरह से होता है। देखिए मैं आपको यहाँ पर ये एक चीज़ अभी समझाया कि a plus B plus C अगर जीरो होगा तो मैंने आपको बताया था कि a ये क्या हो जाएगा a cube plus b cube plus c cube, इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है थ्री ए बी सी आ जाती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर c की जगह मैं क्या लिखूं माइनस सी अगर लिखा हो, यानी कि सवाल में क्या हो कि a plus B minus C की वैल्यू जीरो हो, तब भी क्या हो जाएगा, तो तब भी सेम रहेगा a cube plus b cube, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस सी क्यूब, और इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी माइनस का थ्री ए बी सी। ठीक है, ये चीज है तो बहुत इजी सी, बट अभी देखिए इस पे बेस्ड क्वेश्चंस कैसे कैसे बनते हैं। अब जैसे कि सवाल एक गिवन है कि A square plus B square की वैल्यू कितनी है, सी स्क्वायर, ठीक है। तो पूछा क्या गया है सवाल में कि आपको बताना है ए की पावर सिक्स प्लस बी की पावर सिक्स माइनस सी की power six divided by A square B square C square, इसकी वैल्यू बतानी है। अब आपसे ये सवाल पूछा गया है तो ऐसे देख के तो बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है, ठीक है, लेकिन अगर आपको पता है कि a plus B plus C अगर तीन टर्म्स का सम जीरो हो तो फर्स्ट टर्म का क्यूब, सेकंड का क्यूब, थर्ड का क्यूब थ्री टाइम्स उन तीनों के मल्टीपल के बराबर होता है। तो मैं इस इक्वेशन को देखिए कैसे लिख सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ कि ये एक नंबर है ए, इसको मैं कुछ एक्स मान लूँ, और ये नंबर जो है ये बी स्क्वायर, इसको मैं कुछ वाई मान लूँ, और प्लस में ही लिखूँ मैं ब्रैकेट के अंदर सी स्क्वायर, इसको मैं कुछ जेड मान लूँ। तो देखिए इसका सम जीरो है, ठीक है। तो अब देखिए मैं इसका सम इस तरह से लिखता हूँ कि ये a plus B plus C का क्यूब, अगर a plus B plus C zero हो तो a cube B cube C cube का sum is equal to three times A B C. तो ये क्या हो जाएगा, ए का क्यूब कीजिए, ए की पावर सिक्स प्लस बी का क्यूब कीजिए, बी की पावर सिक्स, और इसका सी का क्यूब हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा थर्ड टर्म का, तो यहाँ पे आ जाएगा सी की पावर सिक्स, माइनस में ही रहेगा, ठीक है। और इज इक्वल टू ये किसके बराबर होता है, थ्री टाइम्स कितना, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और माइनस का सी स्क्वायर, ठीक है। तो अब देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, ए की पावर सिक्स प्लस बी की पावर सिक्स माइनस सी की पावर सिक्स, और इसको मैं डिवाइड किससे कर दूं, इस टर्म से डिवाइड कर दूं, तो इसका आंसर मेरा कितना आ जाएगा, सीधे से माइनस का थ्री, बाकी का टर्म तो यहीं पे रखा रह जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसको ए स्क्वायर बी स्क्वायर और सी स्क्वायर, यही क्वेश्चन में पूछा गया था। तो देखिए इस तरह से इसी क्वेश्चन का, इसी एल्जेब्रिक आइडेंटिटी का यूज करके हम लोग कैसे कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इस पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चन। अब जैसे कि ये क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि a की power one by three plus b की power one by three is equal to c की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। और इस पे पूछा क्या गया है कि a plus B plus C, sorry a plus B minus C इसका क्यूब है और plus twenty seven A B C, इसकी वैल्यू पूछी गई है, ठीक है। तो देखिए ये भी सेम टाइप का ही क्वेश्चन हो गया। अब आप इसको इस तरह से लिख लीजिए कि a की power one by three plus B की power one by three plus में ब्रैकेट में माइनस सी की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। तो इसका सम जीरो है, तो अभी मैंने आपको बताया कि x plus y plus z की वैल्यू जीरो हो तो क्या होता है कि x क्यूब यानी कि a प्लस y क्यूब यानी कि b प्लस z क्यूब यानी कि माइनस का c is equal to three times a b c. तो ये कितना आ जाएगा, ए बी और c, और यहाँ पे c माइनस का है तो यहाँ पे बाहर माइनस और इस पूरे का वन बाई थ्री, ठीक है। अब <clears throat> एक बार मैं और क्यूब यहाँ पे कर दूं तो देखिए क्या आ जाएगा, a plus B minus C का whole cube is equal to ये कितना आ जाएगा, माइनस का माइनस ही रहेगा, twenty seven A B C cube हट जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं इस साइड लाऊंगा तो ये कितना आ जाएगा, A plus B minus C का whole cube plus twenty seven A B C, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, सीधे से जीरो, ठीक है। इस तरह से होता है क्वेश्चन। या फिर इस पे और ये क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, आपको हो सकता है वैल्यूज दे दे, जैसे कि ए की वैल्यू क्या है 1.21, ठीक है। आप कंसेक्यूटिव ढूंढ रहे हो, कंसेक्यूटिव ना मिले, इस पे इस तरह से मिल जाए। टू की वैल्यू कितनी हो गई टू थ्री, और सी की वैल्यू देखिए ध्यान से देखिएगा कि क्या दे देता है 3.44। तो देखिए ये इन दोनों का सम है, ठीक है। तो यानी कि इसकी वैल्यू क्या है a plus B minus C, इसकी वैल्यू क्या है जीरो है, ठीक है। और आपसे क्वेश्चन में क्या पूछ दे कि a cube plus B cube minus C cube plus three A B C, सीधा सा क्वेश्चन लग रहा है। लोग क्या करें, हो सकता है वैल्यूज पे पुट करने लग जाएं, वैल्यू पुट करने लग जाएंगे, सुबह से हो जाएगी शाम, आपका आंसर नहीं आएगा। लेकिन अब आप देखें, अगर आपको पता है और आप यहाँ पर अगर आपका स्ट्राइक कर जाता है आपको कि ये इसी तरह से क्वेश्चन सॉल्व होगा, तो a plus B minus C की वैल्यू जीरो है। यहाँ पर देख के समझ में आ रहा है ए प्लस बी क्या है 3.44 और माइनस सी, तो ये जीरो हो रहा है, तो ये सेटिस्फाई कर रही है, यानी कि क्या हो जाएगा a cube plus B cube, क्योंकि यहाँ पे माइनस सी है तो माइनस का सी क्यूब, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी सीधे से थ्री टाइम्स ए बी, और यहाँ पर माइनस है तो माइनस का सी, तो ये इस साइड आएगा तो ये कितना आ जाएगा a cube plus B cube minus C cube, और माइनस इधर आएगा तो ये कितना हो जाएगा three times A B C, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी सीधे से जीरो आ जाएगी, ठीक है। अब इस पे ही और कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, देखिए अब अगर क्वेश्चन में ये पूछता है कि x माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus x का होल क्यूब, इसकी वैल्यू पूछे, तो देखिए यहाँ पर भी वो सेम चीज है। ये देखिए क्या है ए बी और सी, देखिए इनका सम जीरो है कि नहीं, देखिए x माइनस वाई है, y माइनस जेड है, z माइनस एक्स है, इनको मैं अगर सम करूंगा तो ये जीरो हो जाएंगे। तो अब भी ये सेम क्वेश्चन ही है, ये क्या पूछ रहा है x cube plus y cube plus z cube की वैल्यू, तो ये सीधे से मुझे पता है कितनी होती है three times x minus y, y minus z और z माइनस एक्स। देखिए ये एल्जेब्रिक आइडेंटिटी भी होती है अपने आप में, और डायरेक्ट इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो ये सीधे से इस तरह से सॉल्व होती है। अब इसी का यूज करके देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया हो, अगर आपसे ये पूछा जाए कि x square minus y square का whole cube plus y square minus z square का whole cube plus z square minus x square का होल क्यूब, ठीक है, यहाँ पे प्लस है, और इसको डिवाइड किया गया हो इसी आइडेंटिटी से x माइनस वाई का whole cube plus y minus z का whole cube plus z minus x का होल क्यूब, ठीक है। तो इसकी वैल्यू पूछी जाए तो अब आपको बताना है क्या होगी। तो देखिए ये भी देखिए सेम उसी टाइप की आइडेंटिटी है कि a cube plus b cube plus c cube, जहाँ पे a plus b plus c का सम देखिए यहाँ पे भी जीरो हो रहा है, ठीक है। तो देखिए इसमें भी कुछ नहीं करना है आपको, सीधे से क्या है अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तीनों नंबर्स। तो ये पहला नंबर क्या है x square minus y square, दूसरा नंबर क्या है y square minus z square, तीसरा नंबर क्या है z square minus x square, ठीक है। और इसको डिवाइड किससे किया गया है three times x minus y, y minus z और जेड माइनस एक्स, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, x square minus y square है अपॉन में एक्स माइनस वाई है, तो ये कटेगा, यहाँ पे क्या बचेगा एक्स प्लस वाई। तो सिमिलरली तीनों टर्म्स में यही टर्म्स कट जाएंगे, तो ये सीधे से मुझे आंसर क्या मिल जाएगा x plus y multiplied with y plus z multiplied with z plus x, ठीक है। तो ये देखिए एक algebric आइडेंटिटी पे बेस्ड कितने टाइप से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ये हमने आज यहाँ पर सीखा, ठीक है।